अगर आप इस बार पहली बार में नेट jrf क्वालिफाई करना चाहते हैं, फाइनल रिवीजन अच्छे से करना चाहते हैं, तो आज लीजिए बेस्ट टेस्ट सीरीज पीडीएफ के रूप में। पेपर वन का पूरा टेस्ट सीरीज आपको मिलेगा, जिसमें मॉक टेस्ट, प्रीवियस क्वेश्चन मिलेगा, जिसकी कॉस्ट ओनली दो सौ रुपये। पूरा पीडीएफ आपके WhatsApp पे आ जाएगा। पेपर टू की भी कॉस्ट दो सौ रुपये, इसमें पूरी फुली अपडेटेड टेस्ट सीरीज मिल जाएगी। ये सब्जेक्ट यहाँ पे लिखे हैं। आपको इस नंबर पे कॉन्टैक्ट WhatsApp करना है, आपको लिखना है बेस्ट टेस्ट सीरीज, आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जो पहले एप्लीकेशन की फॉर्म डेट थी भरने की वो दस मई थी, उसके बाद उसे एक्सटेंड किया गया पंद्रह मई तक, ठीक है, पंद्रह मई तक एक्सटेंड किया गया। उसके बाद फिर आप देखेंगे पंद्रह मई के एक नोट और नोटिस आया जिसमें बताया गया कि जो पंद्रह मई की डेट थी एप्लीकेशन फॉर्म भरने की, उसे एक्सटेंड करके उन्नीस मई कर दिया गया। यानी कि अभी आपके पास उन्नीस मई तक का टाइम है अगर आप एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे। लेकिन मैं कहता हूँ कि अगर इसकी फॉर्म बढ़ रही है, एप्लीकेशन फॉर्म की डेट बढ़ रही है, तो क्या अभी इसके जो, जो इसकी एग्ज़ाम डेट है वो भी बढ़ेगी? आपको पता है कि पहले जो इसकी एग्ज़ाम डेट थी वो सोलह जून थी, क्लैश हो रहा था यूपीएससी के एग्ज़ाम से, लेकिन उसे शिफ्ट करके अठारह जून कर दिया गया। लेकिन मोस्ट पॉसिबल चांस है कि अठारह जून को भी एग्ज़ाम नहीं होगा, ये जुलाई या अगस्त में जाके एग्ज़ाम होगा। कारण क्या है, देखिए एनटीए के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर है इलेक्शन की वजह से, जिसके कारण वो एग्ज़ाम सही से कंडक्ट करवा नहीं रहा। फॉर एग्जांपल आपको मैं यहाँ पे एग्जांपल देता हूँ, यहाँ पे देखेंगे ये रिसेंट पोस्ट है, देखिए CUET postpone due to logistical issue beyond NTA's control. UGC chairman का कहना है कि सीयूईटी एग्ज़ाम जो है वो पोस्टपोन कर दिया गया क्योंकि जो एनटीए के कंट्रोल से ये बाहर जा चुका है। आपको पता है कि CUET common university entrance test जो होता है वो एनटीए ही करवाता है, ठीक है। उसके बाद देखिए Ugc net का एग्ज़ाम भी एनटीए करवाता है। उसके बाद देखिए जितने भी एग्ज़ाम हैं वो सारे ऑनलाइन जो है एनटीए करवाता है। लेकिन अभी वो सीयूईटी का एग्ज़ाम नहीं करवा रहे, इसकी डेट भी देखिए पोस्टपोन की गई है, वो भी जारी करेंगे। उसके बाद देखिए फिर आपका Ugc net का एग्ज़ाम है उसे भी करेंगे, है ना। तो एनटीए के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर है। अगर वो सीयूईटी का एग्ज़ाम जो है वो आगे करेंगे, ठीक है, कोई चूज़ तो करनी होगी उनको डेट। उसके अलावा देखिए फिर पोस्ट ग्रेजुएशन के एग्ज़ाम भी आने वाले हैं कईयों के अगले महीने, और एक दो फेस्टिवल भी आने वाले हैं। तो कहने का मतलब ये है कि अगर वो सीयूईटी की पोस्ट जो है वो जो पोस्टपोन करते हैं सीयूईटी एग्ज़ाम को, तो हो सकता है कि वो Ugc net exam भी पोस्टपोन करे। अगर उनसे सीयूईटी का जो एग्ज़ाम नहीं हो रहा तो इतना बड़ा जो देश का एग्ज़ाम है Nta Ugc net का, वो कैसे होगा, ठीक है। तो ये वैसे भी एग्ज़ाम इस बार देखिए ऑफलाइन हो रहा है Ugc net का, एक ही दिन में सभी बच्चों का एग्ज़ाम है, यानी कि दस लाख बच्चे जो है अप्रॉक्स एक ही दिन में एग्ज़ाम होंगे। पहले ऐसा होता था ना, अलग अलग सब्जेक्ट के अलग अलग एग्ज़ाम होते थे अलग अलग दिन में, लेकिन एक ही दिन में सबको मैनेज करना, ऊपर से सीयूईटी का पोस्टपोन होना, है ना, ये सारे एनटीए के कंट्रोल से बाहर होता जा रहा है। इसलिए कयास लगाए जा रहे हैं I hope कि ये एग्ज़ाम भी पोस्टपोन हो सकता है, 99% चांस है। ठीक है, एक तो मैंने आपको सीयूईटी का एग्जांपल दिया, दूसरा एग्जांपल ये दिया कि दो बार जो है एप्लीकेशन फॉर्म की जो डेट है वो बढ़ाई गई है। हो सकता है आगे जाके एक नया नोटिस आए जिसमें बताया जाए कि Ugc net का एग्ज़ाम भी जून के बजाय जुलाई अगस्त में हो गया। 99% चांस है, नॉट फॉर 100% श्योर, लेकिन जो आपको मैंने फैक्ट बताए हैं आप इस पर भी गौर करिएगा तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि क्या वाकई ही पोस्टपोन हो सकता है या नहीं। जिन बच्चों की तैयारी नहीं हुई है उनको अच्छा खासा टाइम मिल जाएगा अगर पोस्टपोन हुआ तो। जिनकी तैयारी हो चुकी है उनको रिवीजन के लिए टाइम मिल जाएगा। सो बाकी पोस्टपोन होना चाहिए नहीं, आप मुझे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए आपकी क्या राय है। ठीक है, सो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है लाइक करिए, वीडियो को शेयर करिए और Study Bharat यूट्यूब channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।